मेरठ में बारिश के बाद कई इलाके ऐसे हैं कि जो तालाब में तब्दील हो गए हैं और इसकी वजह से लोगों को तमाम दिक्कतें और तमाम परेशानियां उठानी पड़ रही हैं। मेरठ नगर निगम के वार्ड बहत्तर इस्लामाबाद इलाके की तस्वीर देख लीजिए कि किस तरीके से जो मेन रोड है वो यहाँ तालाब में तब्दील नजर आ रही है। नाले नालियों का सड़क का जो अंतर है वो खत्म हो गया है और यहाँ के लोगों को सबसे ज्यादा जो परेशानियां हैं वो यहाँ पर उठानी पड़ रही हैं। नगर निगम के अधिकारी आते हैं, आश्वासन देते हैं और उसके बाद चले जाते हैं और यहाँ के लोगों को उनके हाल पर छोड़कर यहाँ से चले जाते हैं। आप देखिए जहाँ तक कैमरे की नज़र जा रही है वहाँ तक आपको पानी ही पानी नज़र आएगा और इसकी वजह से लोगों को जो तमाम दिक्कतें हैं वो यहाँ से उठानी पड़ रही हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि इस रास्ते से आने जाने वाले लोगों की बात हो या यहाँ के दुकानदारों की बात हो, सभी लोग यहाँ पर परेशान हैं, बहुत मुश्किल में हैं। लेकिन नगर निगम के अधिकारी ना जाने कौन सी कुंभकर्णी नींद सो रहे हैं कि सुनने के लिए तैयार नहीं है, जागने के लिए तैयार नहीं है और यहाँ के इलाके की परेशानियों को दूर करने के लिए तैयार नहीं है। अब ये देख लीजिए, ये वार्ड बहत्तर इलाके की जो मस्जिद है इसको मिन्नी मस्जिद कहते हैं और मिन्नी मस्जिद के आगे आप देख लीजिए किस तरीके से जलभराव हो रहा है। इसकी वजह से जो अकीदतमंद हैं वो भी यहाँ नहीं आ पाते हैं और उनको तमाम दिक्कतें उठानी पड़ती हैं। लगातार नगर निगम के अधिकारियों को फोन कर रहे हैं, लेकिन फोन या तो अधिकारी उठाते नहीं हैं या फिर आश्वासन दे देते हैं कि जल्द समस्या का समाधान कर दिया जाएगा, लेकिन इस समस्या का समाधान कब होगा इस सवाल का जवाब आज तक अधिकारियों के पास है नहीं और यहाँ के लोग बहुत परेशान हैं, बहुत दिक्कत में हैं। आप खुद सोचिए कि जब मेन रोड पर ही पानी भर जाएगा तो लोग कैसे आएंगे, कैसे जाएंगे, कैसे वो परेशानी यहाँ पर झेल रहे हैं। कोई सुनने वाला परेशान नहीं है। नगर निगम के पार्षद हैं वार्ड बहत्तर से एहसान अंसारी। एहसान साहब, बहुत दिक्कतें रह कैसे रहे हैं फिर आप?
जी रह क्या रहे हैं यहाँ तो ना तो बच्चों को छोड़ने स्कूल जा सकता कोई, ना बच्चे स्कूल जा रहे हैं, सब अनपढ़ हो जाएंगे इस सरकार में। कोई सुनने को तैयार नहीं, अधिकारी आने को तैयार नहीं। मुझे एक महीना हो गया कहते कहते नगर आयुक्त साहब से कि जी मेरा इलाका चल के देख लीजिएगा, वो कहते बस समाधान वो हो जाएगा, चिंता मत करो। अपर साहब जा रहे हैं, डॉक्टर साहब जा रहे हैं, कोई अधिकारी नहीं आया। और कल परसों से तो मैं इतना परेशान हूँ कि मैं आत्महत्या कर लूँ, मैं क्या करूँ ये सोच रहा हूँ।
अच्छा, दिक्कत भी वाजिब है।
हाँ जी, हाँ अब बतलाइए मैं क्या जवाब दूँ, देख लो आप क्या हो रहा है यहाँ पर, कैसे जनता देख लीजिएगा। दस बज रहे हैं, कोई निकलने को तैयार नहीं घरों से, अपने बेचारे कहाँ जाएंगे वो, है खाना पकाने के लिए, कुछ भी करने के लिए कहाँ जाए, मजदूरी करने कहाँ जाए।
बड़े मियाँ बहुत दिक्कत है।
हाँ जी, दूध भी नहीं आज तो पका, चाय पकाने दूध भी नहीं आज सुबह से। और यहाँ पर सब, ना तो कोई सफाई कर्मचारी आता, ना नगर निगम का अधिकारी आता।
अच्छा, नहीं आता। बड़े मियाँ वाकई देख रहे हैं बड़ी दिक्कतें हैं।
जी हाँ, बहुत दिक्कत है। कर्मचारी नहीं आते यहाँ पे, आवे है तो कल सफाई करिए ऐसे करते हैं और पानी सड़क भिगो देते हैं। बच्चे हमारे स्कूल नहीं जा रहे, सब घर में है आज, कैसे लेके जाए उन्हें बच्चों को हम।
अच्छा
जी हाँ, बहुत दिक्कत का वो करना पड़ रहा हमें।
अच्छा, बहुत दिक्कतें उठानी पड़ रही हैं। कुछ और लोग हैं, उनसे भी हम बात कर लेते हैं, उनसे भी जान लेते हैं। वाकई इलाके में तो दिक्कतें देख रहे हैं कि वाकई पानी भरा पड़ा, बारिश रुके में तो कई घंटे हो गए।
ये तो आपके सामने ही है कि यहाँ मैं अक्सर जो है भाई एहसान के पास आता हूँ और जब भी अक्सर आता हूँ तो यहाँ पानी पानी भरा हुआ रहता है और सारी जो क्षेत्र के लोग हैं वो पार्षद को कहते हैं कि पार्षद जी आप कुछ नहीं कर रहे, हमारी उसमें तो ये अधिकारी कुछ नहीं कर रहे। पार्षद बराबर अधिकारियों के नॉलेज में डालता है, संज्ञान में डालता है, लेकिन अधिकारी इधर को सुनते हैं इधर को निकाल देते हैं। सबसे बड़ी तो अधिकारियों की वो है कि जो वो काम करना नहीं चाहते।
काम करना नहीं चाहते। देखें बहुत दिक्कत है, सामने मस्जिद है मिन्नी मस्जिद, तो अकीदतमंदों को तो बड़ी दिक्कत है।
बहुत ज़्यादा जी, सुबह छः बजे से अब देख लो ग्यारह बज रहे हैं, अब नमाज़ का भी टाइम हो जाएगा, कई सात आठ घंटे हो जाते हैं, पानी उतरता नहीं है, काफ़ी देर हो जाती है। इसी मारे दूसरी मस्जिद में भी नमाज़ पढ़ने जाना होता है, यहाँ को कोई निकलता भी नहीं है, ये गड्ढे वड्ढे इतने होते हैं, पानी भरा रहता है, इसी मारे कोई आ नहीं पाता यहाँ को।
कोई आ नहीं पाता। देखिए वाकई जो इलाके के लोग हैं इनकी परेशानी वाजिब है, लोगों की जो दिक्कतें हैं वो वाकई देखने वाली हैं।
दुकानदार ऐसे।
शायद नगर निगम के अधिकारियों को इन इलाकों पर भी ध्यान देना चाहिए। ये भी लोग वाटर टैक्स देते हैं, ये भी लोग हाउस टैक्स देते हैं, लेकिन आप देखिए कि किस तरीके से ये पता ही नहीं लग रहा कि हम इस्लामाबाद इलाके में मिनी मस्जिद के सामने किसी मेन रोड पर खड़े हैं। ऐसा लग रहा है कि किसी तालाब में खड़े होकर हम यहाँ पर रिपोर्टिंग कर रहे हैं, लेकिन ये तालाब नहीं है, ये इस्लामाबाद इलाके की मिनी रोड है जो मेन रोड है और मिन्नी मस्जिद के सामने वाली ये मेन रोड है। लेकिन आप खुद सोचिए कि नगर निगम के अफसर कितने लापरवाह और कितने बेपरवाह हैं कि इस इलाके को उनके हाल पर छोड़ रखा है। शायद नगर निगम के अधिकारियों को यहाँ आकर इन लोगों की परेशानियां देखनी चाहिए और उनका समाधान भी करना चाहिए। वीडियो जर्नलिस्ट सत्येंद्र सिंह के साथ सनुज शर्मा, ABP Ganga, मेरठ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।